क्या आप लोगों को दुनिया की Most Valuable Company का नाम पता है? ये कंपनी Apple और Microsoft से भी ज्यादा वैल्यूएबल है और टेक की दुनिया में आज के समय सबसे ज्यादा तेजी से ग्रो हो रही है। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Nvidia की। हाल ही में Nvidia कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो 3.33 ट्रिलियन डॉलर हो गया और ये Nvidia के लिए बहुत सरप्राइजिंग चीज थी, क्योंकि ये वैल्यूएशन वाला मार्क रिसेंटली Microsoft ने भी क्रॉस किया था, Apple ने भी क्रॉस किया था। लेकिन Nvidia के लिए स्पेशल बात बताऊं क्या है, क्योंकि एक साल पहले तक ये कंपनी वन ट्रिलियन डॉलर पर थी और एक साल के अंदर ये कंपनी थ्री ट्रिलियन डॉलर की बन गई। एक बात बताऊं, ये सेम चीज अचीव करने में Apple को पांच साल लगा, लेकिन Nvidia जैसी कंपनी ने सिर्फ एक साल के अंदर कर दिया। वेल, देखा है तो Nvidia को हम लोग जानते हैं ग्राफिक कार्ड के रूप में, क्योंकि Nvidia के जो जीपीयूज होते हैं वो यहाँ पे लैपटॉप्स और आपके गेमिंग कंप्यूटर्स के अंदर काफी ज्यादा पॉपुलर थे। और जब आप लोगों ने यहाँ पर गेम्स वगैरह खेले होंगे तो आपने Nvidia का लोगो तो यहाँ पे देखा ही होगा। लेकिन देखा जाए तो आज के समय में Nvidia है ना, ग्राफिक कार्ड का यूज बहुत अलग अलग जगह कर रही है और यही एक रीजन है कि गेमिंग चाहे इतनी पॉपुलर हो ना हो, लेकिन ये कंपनी ने सही वक्त पे सही कदम उठा के एक मार्केट के अंदर एक अपनी एक अलग जगह बना ली और इस वजह से जो Nvidia है वो दुनिया की Most Valuable Company बन के बैठी हुई है। अब देखा जाए तो Nvidia की खास बात ये थी कि इसको बनाए गेमिंग के लिए था, क्योंकि एक जमाने में कंप्यूटर्स के अंदर जो प्रोसेसर्स थे वो इतने ज्यादा पावरफुल नहीं थे कि हैवी ग्राफिक इंटेंसिव टास्क कर सके और उन्हें लगा कि डेडिकेटेड जीपीयू की जरूरत है। इसी वजह से Nvidia की यहाँ शुरुआत होती है, जहां पे एक हाई क्वालिटी के ग्राफिक कार्ड्स बनाते हैं और उनका यूज करके गेमिंग का एक्सपीरियंस बेटर करते हैं और काफी सारे गेम पार्टनर्स के साथ काम करते हैं और गेमिंग के अंदर एक काफी अच्छा काम करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक खास बात रहती है कि यहाँ पर जो ग्राफिक कार्ड्स होते हैं वो इस तरीके से होते हैं Nvidia के कि यहाँ पे गेमिंग के साथ साथ दूसरे टास्क भी कर दे। जैसे कि Nvidia के ग्राफिक कार्ड्स के अंदर आपको कूडा कोर्स देखने को मिलते हैं और ये कोर्स की जो खास बात रहती है कि ये ग्राफिक्स के साथ साथ दूसरे टास्क को भी बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे की बात करें पैरेलल टास्क, ये चीज अच्छे तरीके से हो जाती है और इसी वजह से Nvidia के ग्राफिक कार्ड्स के यूज गेमिंग के अलावा दूसरी जगह भी होने लगा। जैसे जैसे गेमिंग ग्रो हुई, इस कंपनी ने भी ग्रो किया, ग्राफिक कार्ड्स के बिजनेस से भी पैसा बनाया। लेकिन एक सही बूम इन्हें तब देखने को मिला था जब आज से चार साल पहले जब क्रिप्टो माइनिंग का एक क्रेज चल पड़ा था। जब यहाँ पे क्रिप्टो माइनिंग के लिए भी पता चलता है कि Nvidia के ग्राफिक कार्ड बहुत अच्छा काम कर सकते हैं और इसलिए मार्केट के अंदर जो ग्राफिक कार्ड का रेट है वो बिल्कुल एकदम छत फाड़ के चले गए थे, यानी कि एकदम से स्काई रॉकेट हो गए थे और इतने महंगी कीमत पे बिक रहे थे जिसकी कोई हद नहीं है। खैर क्रिप्टो माइनिंग का एक क्रेज था, उसके बाद जब वो डाउन हो गया उसके बाद ग्राफिक कार्ड के रेट्स शांत हो गए और उस बीच में यहाँ पे समझ में आ गया काफी सारे लोग कि जो Nvidia के जो ग्राफिक कार्ड है ना, गेमिंग के अलावा और भी ज्यादा काम कर सकते हैं। और इसके बाद पिछले कुछ सालों में जब से Artificial Intelligence का दौर आया है तब से Nvidia की जो वैल्यू लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि Nvidia ने ना सही समय पे अपना जो फोकस रहता है ना यहाँ पे ग्राफिक कार्ड गेमिंग से ना दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया और वो है AI पे। अब इसका मतलब ये नहीं कि टोटली यहाँ पे फोकस शिफ्ट कर दिया, आज भी देखा तो गेमिंग के अंदर फोकस करते हैं, नई टेक्नोलॉजीज को डेवलप करते हैं, यहां तक कि आरटीएक्स जो रे ट्रेसिंग होती है ना, उससे भी मार्केट के अंदर Nvidia जैसी कंपनी ने पॉपुलराइज किया है। लेकिन एक बात बताऊं Nvidia के साथ क्या है कि यहाँ पे इनके जो ग्राफिक कार्ड्स होते हैं ना, इसका यूज आज के समय Artificial Intelligence के अंदर किया जा रहा है, और वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो पैरेलल प्रोसेसिंग होती है ना, ये बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, जिसकी Artificial Intelligence में बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट रहती है। इसी वजह से दुनिया की हर बड़ी कंपनी Nvidia से अपना हार्डवेयर ले रही है, जिससे वो अपने AI टेक्नोलॉजीज को बिल्ड कर सके, अपने सर्वर फार्म क्रिएट कर सके। ये यहाँ तक कि एलॉन मस्क की जो XAI है, जो ग्रॉक उन्होंने चैटबॉट बनाया है, वो भी Nvidia के सर्वर से पावर्ड है और वो भी Nvidia से Technology ले रहे हैं ताकि अपनी जो आने वाली फैक्ट्री और जो data centers होते हैं वो यहाँ पे बिल्ड कर सके। इवन जो open ai का ChatGPT है, ये भी बैक एंड में Nvidia के सर्वर्स पे ही रन करता है, यानी कि वो Technology जो Nvidia ने यहाँ पे बनाई है। और ये इनके सीईओ का विजन था कि कंपनी को सही समय पे सही जगह एस्टेब्लिश करो और ये देखो कि कहां पे आप अच्छा कर सकते हो। और इस कंपनी ने सिर्फ Intel और AMD को टक्कर नहीं दी, यहाँ पे दुनिया की हर चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को टक्कर दी है जहां पे ये लोग काम करते हैं। क्योंकि देखा जाए तो AI के अंदर प्रोसेसर और हैवी प्रोसेसिंग की रिक्वायरमेंट है और जितने अच्छे तरीके से ये लोग अपनी चीजों को डिलीवर कर रहे हैं वो काफी कमाल है। इवन बात की जाए तो Nvidia की खास बात यह कि ये कंपनी आर एन डी बहुत करती है, Technology अच्छे तरीके से बनाती है, लेकिन खुद अपनी chips वगैरह फैब्रिकेट नहीं करती। आज भी TSMC के ऊपर रिलाई करते हैं। इवन ग्राफिक कार्ड के लिए भी Nvidia यहाँ पे अपने बोर्ड पार्टनर्स पर रिलाई करता है, जिस कारण से दूसरे लोग इसके प्रोडक्ट्स खरीदे। तो देखा तो काफी स्मार्ट मूव उन्होंने यहाँ पर खेला और उनके जो सीईओ है जेनसन, उन्होंने भी बहुत ही स्मार्टली अपनी कंपनी को बहुत अच्छे तरीके से स्टैब्लिश कर दिया और one of the most valuable company यहाँ पे क्रिएट कर दी। खैर ये चीज बहुत अच्छी लगी मेरे को Nvidia की। लेकिन Nvidia के साथ देखा जाए तो हाँ, हाल ही में देखा जाए तो Intel भी अब यहाँ पे काम कर रहा है Artificial Intelligence के अंदर। AMD देखा जाए तो काफी पुरानी कंपनी है, सीपीयूज बनाती थी, जीपीयूज के ऊपर भी आई, रेडियन पावर्ड ग्राफिक कार्ड्स को भी उन्होंने एक्वायर किया और उसके बाद वहां पर भी वो लोग काम कर रहे हैं। देखने वाली बात है कि AMD का एक बाउंस बैक यहाँ पे कैसा होगा, क्योंकि राइजन ने ना यहाँ पे बहुत अच्छा काम यहाँ पर किया था जब उसके प्रोसेसर्स आए थे यहाँ पे। इसके साथ ही Apple जैसी कंपनी भी अपने Apple सिलिकॉन वाले सर्वर्स को यहाँ पे क्रिएट कर रही है, जिसके अंदर Apple इंटेलिजेंस क्रिएट की जा सके। लेकिन फिर भी अगर आप उसके अंदर कोई क्वेरी देंगे ChatGPT के लिए, वो जाएगी सीधे सीधे Nvidia के हार्डवेयर के ऊपर। तो यार वो एक चीज यहाँ पे चल रही थी। लेकिन देख के काफी इंटरेस्टिंग लगता है कि कैसे एक मार्केट के अंदर एक कंपनी जो सिर्फ एक गेमिंग से शुरू हुई थी, जिसको लोग सिर्फ गेमिंग के अंदर जानते थे, आज के समय में AI की दुनिया में यहाँ पे कमाल दिखा रही है। और हाँ, ये चीज बहुत जबरदस्त यहाँ पे लगती है। इवन एक बात बताऊं आप लोग को, आज भी अगर आपने एक अच्छी क्वालिटी का आरटीएक्स ग्राफिक कार्ड का पीसी या लैपटॉप यूज करते हैं ना, उसके अंदर भी AI वाले टास्क यहाँ पे आप कर सकते हैं नेटिवली अपने लैपटॉप और अपने हार्डवेयर के अंदर। इवन अपना खुद का ChatGPT जैसा एलएलएम भी यहाँ पे रन कर सकते हैं। ये एक चीज है जो यहाँ पे स्पेशल बनाती है। यानी कि सिंपल सी बात है कि एक Technology जो है यहाँ उन्होंने डेवलप करी एक पर्टिकुलर पार्ट के लिए, उस चीज को यहाँ पे ये लोग दूसरी जगह यहाँ पे यूज कर रहे हैं और इसी कारण से जो कंपटीशन होता है उससे भी आगे निकले और उनकी टाइमिंग काफी सही थी। और एक अच्छी बात है कि यहाँ पे लॉन्ग टर्म विजन है कंपनी का कि AI को यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे और ज्यादा यहाँ पे बेटर करना। खैर ये एक छोटी सी चीज थी Artificial Intelligence और Nvidia के बारे में। बाकी अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जो लोग Nvidia के ग्राफिक कार्ड्स पे गेम खेलते हैं। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो के अंदर। Good bye.